हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ सोनम, Cook With Sonam में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए सिर्फ दूध और मिल्क पाउडर से बन जाने वाली ये बेहद सॉफ्ट icecream की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको कि बेहद आसानी से आप घर पे बना सकते हैं और अपने बच्चों को खिला सकते हैं बिना किसी मिलावट के। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में आधा लीटर दूध लिया है, जो कि फुल फैट मिल्क है। इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे और जब तक कि इसमें बॉईल आती है फ्रेंड्स, ये देखिए बॉईल आएगी तो थोड़ा सा चला देंगे, नहीं तो ये दूध बाहर निकल जाएगा। और इसमें अब हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची का कुटा हुआ पाउडर, जिसको कि मैंने इलायची के बीज को कूट के डाला है। इसमें इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और फिर से इसको पकने देंगे करीब पाँच से सात मिनट के लिए और बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर आधा कप करीब चार बड़े चम्मच मिल्क पाउडर लिया है, जिसको कि मैंने विस्कर की मदद से इसको मिला दिया है दूध में। फिर से इसमें बॉईल आने देंगे। इसमें जो मेन प्रोसेस है वो पकाने का ही है फ्रेंड्स। और यहाँ पर मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, इसको भी मैं विस्कर की सहायता से मिला रही हूँ। गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर लेंगे तभी इसको मिलाएंगे, नहीं तो इसमें गुलटियाँ पड़ जाएंगी। और इस तरह से मिला देंगे। फिर से इसको खौलने देंगे और जब ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा तब तक इसको खौलाएंगे। ये प्रोसेस होता रहेगा, बार-बार दूध ऊपर आएगा। आपको गैस की फ्लेम को कम करके और इसको नीचे, दूध को नीचे भेज देना है। और साथ ही मैंने यहाँ पर पाँच बड़े चम्मच शक्कर डाली है। आपको अगर ज़्यादा मीठा या कम मीठा पसंद है तो आप अपने हिसाब से चीनी जो है एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसको मिलाते हुए फिर से जो मलाई ऊपर आ गई थी उसको दूध में फिर से मिला दिया है। तो इसी तरह से प्रोसेस करते रहेंगे, ज़्यादा कुछ इसमें नहीं करना है फ्रेंड्स। तो बस ये जो दूध है वो हमारा ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है। तो आपसे कहना चाहूँगी, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन भी दबाइएगा ताकि आने वाले वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ये बिल्कुल फ्री है। और ये देखिए दूध की थिकनेस आपको दिख रही होगी कितनी अच्छी है। और ये दूध मैंने यहाँ पर ठंडा कर लिया है और ठंडे होने के बाद हम एक मिक्सर जार ले लेंगे। और ये फ्रेश क्रीम का यूज़ कर रही हूँ मैं, करीब चार चम्मच फ्रेश क्रीम लेंगे, मिक्सर जार में ही डाल दिया है मैंने। और इसको एक बार मिक्सी को चला लेंगे। तो यहाँ पर मैंने मिक्सी में क्रीम डाल के इसको चला लिया है। अब जो हमने दूध का मिश्रण तैयार किया है ना, तो उसको भी हम इसमें ऐड करेंगे और उसको भी हम थोड़ा सा चला लेंगे।
ये देखिए कितना थिक पेस्ट बन गया है फ्रेंड्स। ये आधा लीटर दूध की सिर्फ icecream बना रही हूँ मैं। तो कढ़ाई का सारा मिक्सचर मैंने इसमें डाल दिया है और इसका ढक्कन लगा के इसको चला लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसको भी चला लिया है। अब मैं यहाँ पर मोल्ड ले रही हूँ icecream जमाने के लिए। आपके पास अगर मोल्ड नहीं है तो आप ग्लास में भी जमा सकते हैं या फिर डिस्पोजल जो आते हैं ना उसमें भी आप जमा सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरह से कोई आपके घर में ग्लास होगा ना तो उसमें भी आप आराम से जमा सकते हैं या फिर किसी बॉक्स में आप जमा सकते हैं इस icecream को। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास मोल्ड ही हो तभी आप icecream बना पाएंगे। तो इसको सिल्वर फॉयल से कवर कर देंगे और इस तरह से इसके बीचों बीच थोड़ा सा छेद करेंगे फॉइल में, ताकि जो ये चॉप ये स्टिक्स हैं ना icecream की, ये हम इसमें लगा सकें। इस तरह से बिल्कुल मार्केट स्टाइल बन के तैयार हुई थी फ्रेंड्स। तो आप भी इस तरह से बनाकर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इस तरह से मैंने यहाँ पर इसको सेट कर दिया है और इसको मैं आठ घंटे के लिए फ्रीज़र में रख रही हूँ और आठ घंटे हो चुके हैं। आठ घंटे के बाद ये देखिए बर्फ़ जो है वो हमारी जम चुकी है। तो इसको अब हम लोग हटा लेंगे और ये ग्लास वाली जो icecream है ये भी जम चुकी है। तो इसके लिए अब हम एक कटोरी में पानी लेंगे जिसको इसमें रखेंगे ताकि ये आसानी से डीमोल्ड हो जाए। इसको निकालना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, आराम से ये निकल जाती है। ये देखिए कितनी ईजिली निकल रही है। ऐसे ही सारी निकल के तैयार हो गई थी और मेरी बेटी को खाने के लिए चाहिए थी तो एक मैंने उसको खाने के लिए दे दी थी। उसको वेट नहीं हो रहा था, वो बोल रही थी मुझे पहले दे दो मम्मा। तो एक उसको मैं खाने के लिए दे दे रही हूँ। ये देखिए आपको उसका हाथ दिखाई दे रहा होगा। और इसको भी बड़ी आसानी से आप निकाल सकते हैं। इस तरह से कोई चाकू इसमें इंसर्ट करेंगे और इस तरह से निकाल लेंगे। मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कितनी क्रीमी और कितनी सॉफ्ट बन के तैयार हुई है। तो ये देखिए इसको भी काट काटने से ही आपको पता चल रहा होगा कि कितनी सॉफ्ट ये बन के तैयार हुई है। तो आप भी इस तरह से बनाकर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching.